Class 10 Science की जर्नी पे संतोष सर नया चैप्टर कब स्टार्ट होगा? तो लो यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपने chapter third metals and non metals को। इससे पहले अगर आपने अभी तक chapter first, chapter second, chapter five और चैप्टर सिक्स कंप्लीट नहीं करा तो क्या कर रहे हो? जल्दी जाके केमिस्ट्री के दो चैप्टर्स और बायोलॉजी के दो चैप्टर्स को कंप्लीट करो। वहां से आपका पांचवा चैप्टर चालू हो जाता है। ऐसे करते करते हम बहुत जल्दी पूरा सिलेबस को कवर कर लेंगे। लेक्चर को बहुत डिटेल पे कराया हुआ है, हम यहां पर सीखने जा रहे हैं Physical Properties of Metals से, और ऐसे सारे पार्ट्स में हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और NCERT के हर एक लाइन को मास्टर करना पड़ेगा इस लेक्चर से। मैंने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कराए हुए हैं और दो क्वेश्चंस आपको होमवर्क पे दिए हैं। अच्छे बच्चों की तरह दोनों क्वेश्चन करके सबमिट कर देना। अगस्त का मंथ है, बहुत शानदार तरीके से यूटिलाइज करना पड़ेगा। बहुत सारी चीजें आपके लिए आने वाली, सो अगर प्लेटफॉर्म पर नहीं हो तो किस बात की देरी, लाल बटन दबा देना। स्टार्ट करते हैं अपने chapter third metals and non metals का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। तो यहां से स्टार्ट करते हैं अपने chapter third metals and non metals को। केमिस्ट्री की बात की जाए तो ये चैप्टर का अच्छा खासा वेटेज है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। डोंट वरी, चैप्टर्स को कुछ इस तरीके से आपके सामने रखा जाएगा कि चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद आपका इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। You will surely master the chapter है। स्टार्ट करते हैं जल्दी से अपनी NCERT बुक मेरे साथ साथ लेके बैठना, हर एक चीज नोट करते चलनी है और इस चैप्टर के जो नोट्स हैं आपको मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन पे जाके चेक कर लेना। ओके, और साथ में previous year questions भी अपडेट कर दूंगा। देखा जाए NCERT chapter third metals and non metals है। थोड़ा सा मैं ले चलूंगा आपको क्लास नाइन्थ पे। सर क्लास नाइन की बात मत किया करो। <laughs> कोई बात नहीं बच्चा, थोड़ा सा बेसिक है कि ये चैप्टर आया कहां से, उसके बाद सीधा class 10 पे आपको स्विच कर दूंगा, ठीक है। चलो क्या जाओ देखा जाए, आपने ना क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा मैटर के बारे में। यस या नो, क्या मैटर? मैटर क्या था? Anything that occupy space and have mass is called matter. हमारे आसपास सारी चीजें लगभग बच्चा मैटर है, मास है और साथ में कुछ ना कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करता है, मतलब उसके बाद वॉल्यूम है। हमने मैटर को क्लासिफाई किया था ऑन द बेसिस ऑफ यहां पर केमिकल प्रॉपर्टीज। एक आपका प्योर सब्सटेंसेस और एक आपका इंप्योर सब्सटेंसेस है। और इसी प्योर सब्सटेंस के अंदर आपका एक था एलिमेंट्स और साथ में एक आपका कंपाउंड्स है। एलिमेंट्स और कंपाउंड्स में सिंपल सा फर्क है। एलिमेंट्स और कंपाउंड दोनों ही प्योर सब्सटेंस है। अगर सेम टाइप ऑफ एटम्स है तो वो एलिमेंट्स के अंदर आ जाता है, अगर वो एक से ज्यादा टाइप ऑफ एटम्स हैं तो वो कंपाउंड्स के अंदर आ जाता है। जैसे एग्जांपल मैं आपसे बोलूं आपका Na, तो Na आपका एक एलिमेंट है, डन है क्या? मैं आपसे बोलूं आपका HCl, तो आपका HCl एक आपका कंपाउंड है, क्योंकि आपका Na क्या है, आपका सेम टाइप ऑफ एटम्स होंगे। मैंने बोला गोल्ड, तो वो आपका एलिमेंट है। और इसी एलिमेंट्स को हम यहां पर क्लासिफाई करने जा रहे हैं। अब एलिमेंट्स की तीन मेजर कैटेगरी को निकाल दिया जाएगा, and that is metal, non metal और एक होते हैं जो इनके बीच में इंटरमीडिएट प्रॉपर्टी शो करते हैं, दैट इज कॉल्ड मेटलॉइड्स।
और इस चैप्टर पे हम मेटल्स और Non -metals को बहुत डिटेल पे पढ़ने जा रहे हैं। अभी मैं आपसे पूछूं तो Na मेटल है कि नहीं, तो आपको शायद बताने में थोड़ा टाइम लगे, बट जब इस चैप्टर को आप मास्टर कर लोगे आप आराम से पहचान सकते हो कौन सा मेटल है कौन सा आपका नॉन मेटल है। हम बहुत सारी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, फिजिकल की बात की जाए चाहे आपको केमिकल प्रॉपर्टी की बात की जाए। डन है क्या? तो ये आपका छोटा सा बेसिक है, इसी को हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। पक्की बात है। अब यहां पर आ जाओ। और जिन बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं किया, शुभ काम पे देरी नहीं करते, जो आप पढ़ रहे हो इसके नोट्स भी आपको अनअकैडमी के टेलीग्राम के चैनल, साथ में जो कुछ भी lectures आने वाले होते हैं मेरे सारी लाइव क्लासेस, वो सब कुछ आपको यही मिलेगा। जल्दी आके ज्वाइन कर लो। अब यहां पर आ जाओ। हाँ, ये थोड़ा सा आपके नया होगा। आ, ये चैप्टर्स जो ओल्ड एनसीईआरटी थी ना, वहां चैप्टर 5 था, बट इसको डिलीट कर दिया गया है। तो क्या इससे क्या आपका लॉस होगा? ना जी ना, कोई लॉस नहीं होगा। इसका रीजन क्या आपके क्लास 11 पे सेम ये चैप्टर मिलेगा। ये आपके सामने क्यों लाया गया है, इसे क्या बोलते हैं बच्चा भी फर्स्ट, इसे बोलते हैं आपका मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। सब एक मिलके बोलेंगे बेटा, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है। इस टेबल में ना आपके पास 118 एलिमेंट्स हैं और इस 118 एलिमेंट्स को यहां पर क्लासिफाई कर रखा है। कुछ आपके पास यहां पर कॉलम्स हैं, कुछ आपके पास रोज हैं। आपको क्यों दिखाया गया, देखा जाए ध्यान से बेटो, यहां पर तीन कैटेगरीज है, एक आपका मेटल्स, एक आपका मेटलॉइड और एक आपका नॉन मेटल है। तो आप देख सकते हो, इसको देख के मुझे बताओ आपके पास जो 118 एलिमेंट्स हैं उसमें ज्यादातर मेटल्स हैं या आपका नॉन मेटल्स देखा जाए। बी फास्ट ऑब्जर्व करो तो आप कहोगे सर यहां पर ज्यादातर ये सारे जो उल्टे हाथ की तरफ हैं ये आपके मेटल्स हैं और यहां पर जो आपके पास है कुछ नॉन मेटल्स हैं और बीच में एक जिगजैग लाइन दिख रही है बेटा, बी फास्ट, एक जिगजैग लाइन दिख रही है आपको, ये आपका बोलो क्या हो जाएगा, मेटलॉइड्स है। इसको याद करने का छोटा सा शानदार सा तरीका देखा जाए, बोलो क्या बोलना है, बोलो बोल दो सिमरन से जरा ऐश्वर्या सब तेरा ओपी। आ जाओ बी फास्ट, बोल दो सिमरन से जरा ऐश्वर्या सब तेरा ओपी। आई रिपीट, बोल दो सिमरन से जरा ऐश्वर्या सब तेरा ओपी। जो आपको ध्यान रखना बच्चा, बी से बोरॉन, एस आई से सिलिकॉन और जी ई से जर्मेनी, जर्मेनियम। ये बाकी जो है ये आपके काम का नहीं है, फिर भी आपका टास्क है एस कौन से एलिमेंट का सिंबल है ये आप मुझे बताने वाले हो, कहां पर, जल्दी बोलो कमेंट सेक्शन पे। तो इसके इस तरफ जाता सारे मेटल्स हैं और इस तरफ आपके नॉन मेटल्स हैं। अब कैसे पहचानोगे? ऑब्वियस सी बात है, संतोष सर एक अच्छे टीचर हैं। <laughs> कैसे पहचानोगे? या सब कुछ करवा देते हैं, पीवाईक्यू सब कुछ करा देते हैं जो एक नीड होती है हमें Class 10 में। वैसे ही बच्चा मेटल्स और नॉन मेटल्स को आप कैसे पहचानोगे, इसका आंसर आपको मिलेगा जब ये चैप्टर खत्म होगा। प्रॉमिस ना, हर कोई बच्चा इस चैप्टर करेगा और मेरे साथ साथ ही फिर इंटेक्स एक्सरसाइज और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेगा, तब आप इस चैप्टर को मास्टर कर लोगे। आ जाओ पक्का, जल्दी से यस या नो आ जाओ यहां पर। तो अब हम बात करते हैं, हमने क्या कर दिया बोलो अभी फर्स्ट, आपका elements can be classified as Metals and non metals on the basis of their properties. ये हम प्रॉपर्टीज पढ़ने जा रहे हैं, जहां पर हम डिस्कस करेंगे आपका फिजिकल प्रॉपर्टीज और आपका केमिकल प्रॉपर्टीज है, ताकि आपको अलग से आइडिया मिल जाए, अच्छा ये है पक्का ही मेटल है। कुछ कॉमन मेटल्स जो आप बहुत सुनते आ रहे हो बेटा, आपका आयरन सिंबल बोलो आपका Fe, आपका एल्यूमिनियम सिंबल Al, सिल्वर आपका Ag और कॉपर आपका Cu। चलो आपसे मेरा क्वेश्चन है, ज्यादातर आपने डेली लाइफ में कौन से मेटल को देखा है, मुझे अभी बताना कमेंट सेक्शन पे। यार मैं बार बार मैं ये आपसे कमेंट सेक्शन इसीलिए बोलूंगा ताकि मुझे लगे ना कि आपका इन्वॉल्वमेंट बहुत अच्छा है, कि आप इंटरेक्ट कर पा रहे हो। कोई बात नहीं, वर्चुअल क्लास चल रही है, बट यार वो लगना चाहिए कि आप अभी फिजिकल क्लास में बैठे हो। आ जाओ। और कुछ आपके नॉन मेटल्स हैं जैसे हाइड्रोजन, जैसे आपका नाइट्रोजन, आपका सल्फर एंड आपका ऑक्सीजन। कुछ यहाँ प्यारे प्यारे यहां पर है, पहचान सकते हो क्या बताओ? ये बोलो कि आपका आयरन, ये आपका एल्यूमिनियम, ये आपका सिल्वर। देखो ये क्या है, यस करो क्या ये आपका, ये कॉपर है। ये पाउडर दिख रहा है आपको, येलो येलो पता क्या है, ये आपका सल्फर पाउडर है। डन है बच्चा। और ये गैस पता क्या आपको, बी फास्ट, ये आपका नाइट्रोजन गैस है, आपका N2 गैस है। डन है क्या? अभी डोंट वरी, सब कुछ आप पहचान जाओगे। अब यहां पर आ जाओ, ये सबसे बड़ा मुद्दा है जिसे आप आज मास्टर करने जा रहे हो, physical properties of metals and non metals है। तो आपको एक आइडिया तो यहीं से मिल जाएगा पहचानने का तरीका। और यहां पर हम दोनों की बातें करेंगे। जैसे एग्जांपल मैंने बोला अच्छे बच्चे कैसे, संतोष सर जैसे जो उनकी बात को फॉलो कर रहे हैं, आज बुरे बच्चे कैसे जो बात को फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो हम प्रॉपर्टी पढ़ लेंगे मेटल की, तो अपने आप से नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टी में उसका उल्टा हो जाएगा। जो सीखने वाली बात है, आप देखो ध्यान से देखो, यहां मैंने कुछ कर रखा है, आप नोटिस करें, देखो यहां पर ना एक जो छोटा जो स्क्वायर बॉक्स में, ये जो ये स्क्वायर बॉक्स में है, ये ये आपका एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या होता है, ऐसे मैंने आपसे बोला कि मेटल्स आपके रूम टेम्परेचर पे सॉलिड स्टेट पर पाए जाते हैं। अब मैंने रेड में कुछ लिखा हुआ है जो कि रेड आपका स्क्वायर बॉक्स है, तो वहां जो है वो एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन वो होता है जो रूल फॉलो नहीं करता। हर A B K S H J जरूरी नहीं है बहुत होशियार हो। <laughs> सर बेइज्जती कर रहे हमारी, नहीं बच्चा आप बहुत अच्छे हो, बस मैं कहना चाह रहा हूं, बोलो आपका एक्सेप्शन, हम मेन इसमें ना आपको एक्सेप्शन ध्यान रखना है। अगर आपने ये एक्सेप्शन ध्यान रखा तो आपके यहीं से आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। इस एक्सेप्शन पे बहुत ध्यान देना। डन है क्या? एग्जैक्टली सर। तो एक एक करके सारी प्रॉपर्टी को हम पढ़ने जा रहे हैं, आ जाओ। सबसे पहली प्रॉपर्टी एंड दैट, देखो यहां प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी, और यहां पर एक तरफ मेटल्स है और एक तरफ आपका नॉन मेटल्स है। नीचे आपके पास बहुत सारे प्यारे प्यारे पिक्चर्स है ताकि आपको आराम से रिलेट हो जाए। सबसे पहले लस्चरस की बात करते हैं। लस्चरस का मतलब होता है शाइनिंग सरफेस।
जब मेटल्स आपके प्योर स्टेट पर होते हैं, आप किसी भी मेटल को देखना, जब वो प्योर, सर प्योर स्टेट का मतलब क्या है, या टाइम के साथ साथ जब वो डल हो जाते हैं ना तो वो अपनी लस्टरस प्रॉपर्टी खो देते हैं। बट उसे अगर आप फिर से रब करोगे ऐसे करके, आप उसको यस ऐसे रगड़ोगे ना, तो फिर से वो प्रॉपर्टी आ जाती है। इसलिए मैं बोल रहा हूं metals in their pure state have shining surface and this property is called lustrous है। तो मैं बोल रहा हूं आपसे कि metals have shining surface, metals lustrous property को शो करते हैं। अब इस तरफ आ जाओ, जो नॉन मेटल्स होंगे क्या वो लस्टरस प्रॉपर्टी को शो करेंगे? आपका आंसर होगा no sir, they do not have shining surface है। अब मैंने आपसे कहा था ये आपका एक्सेप्शन है, बोलो कि आपका आयोडीन, क्या सभी को आयोडीन दिख रहा है बच्चा? आयोडीन का सिंबल आपका आई होता है। क्या सबको आयोडीन दिख रहा है? ये आपका लस्टरस है। ये नॉन मेटल होने के बावजूद भी लस्टरस है, तो ये एक्सेप्शन है कि नॉन मेटल है फिर भी है। अब याद कैसे करोगे? आप A B K S S J class में आए हो तो हर एक चीज को यहां सेट करवा के भेजूंगा। बोलो क्या आपको क्या बोलना है? आपको बोलना है बी फास्ट, हाँ जी बोलो आई, बोलो आई, मैंने, बोलो मैंने आई, मैंने ओडोनिल लगा लिया। <laughs> मैंने बच्चा ओडोनिल लगा लिया और ये ओडोनिल लगाने से मैं चमक रहा हूं। आई रिपीट, सर ये कैसी बातें कर रहे हो, मान लो यार कर लिया तो आई ओडोनिल लगा लिया, मैंने ओडोनिल लगा लिया तो मैं चमक रहा हूं। आई ओडो, आयोडो, यस आपका हो जाएगा आयोडीन, तो आयोडीन आपका लस्टरस हो जाएगा। ये छोटे छोटे जो शॉर्ट ट्रिक्स मान लो इसे, ये आपके काम आएंगे ताकि लंबे समय तक आपको याद रहेगा। पक्का एग्जैक्टली सर आ जाओ। दूसरा यहां पर हार्डनेस है। हार्डनेस बोले तो आपका जो आपके मेटल्स होते हैं, मैंने आपसे कहा था ये सारे के सारे जनरली कौन से स्टेट पर पाए जाते हैं, सॉलिड स्टेट पर। तो ऑब्वियस सी बात है दे आर जनरली हार्ड है। अब जनरली के अंदर कुछ एक आध एक्सेप्शन भी है, उसी की हम बात करने जा रहे हैं। बोलो ली नाम का एक बंदा है, उसकी नाक ना इतनी सॉफ्ट है कि इसको नाइफ से कट किया जा सकता है। रिपीट बोलो आपका भी फास्ट, बोलो ली, ली नाम का बंदा है, उसकी नाक इतनी सॉफ्ट है, ली की नाक इतनी सॉफ्ट है कि उसको नाइफ से कट किया जा सकता है। जुगाड़ हो गया। एल आई से आपका हो जाएगा लिथियम, एन ए से आपका सोडियम और के से आपका पोटेशियम। ये ऐसे मेटल्स हैं जो मेटल्स होने के बावजूद भी इतने सॉफ्ट हैं कि इसको नाइफ से कट कर सकते हो। यहां से क्वेश्चन पूछा गया है कौन से मेटल्स हैं जो कि हार्ड नहीं होते। ली की नाक याद रहेगा, लिथियम सोडियम पोटेशियम पढ़ा जाए। देखो एक देखो, they are generally hard except sodium, lithium और पोटेशियम विच आर सॉफ्ट, और उन्हें नाइफ से कट किया जा सकता है। और आप अभी पढ़ोगे इतने बदमाश होते हैं ना कि इनको केरोसिन के ऑयल में डिबो के रखा जाता है। ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं। इस देखोगे कि अगर बाहर एक्सपोज करोगे तुरंत ये फायर पकड़ लेगा।
अब कैसे हम पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर है। बोलो आपका लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, इनको केरोसिन ऑयल में इमर्स करके रखा जाता है ताकि हम एक्सीडेंटल फायर को बचा सके। ये पॉइंट मैं आगे डिस्कस करूंगा। हंड्रेड परसेंट है कि अब यहां पर आ जाओ। अब बात करते हैं नॉन मेटल्स की। तो अब आप मुझे बताओ नॉन मेटल्स कैसे होंगे? ऑब्वियस सी बात है नॉन मेटल्स आपके सॉफ्ट होंगे, बीफा सॉफ्ट होंगे नॉन मेटल। ज्यादातर नॉन मेटल्स आपके गैसियस और कुछ कुछ सॉलिड स्टेट पर होते हैं, बट यहां बहुत तगड़ा एक्सेप्शन है and that is your diamond. Diamond आप मानोगे नहीं बीफा बच्चा, डायमंड, डायमंड आपका कार्बन का फॉर्म है। कोई आपसे पूछे डायमंड के अंदर क्या है तो आपको बोलना है सी, और सी बोले तो कार्बन। डायमंड कार्बन का फॉर्म है और ये हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। नॉन मेटल के होने के बावजूद भी जो सी है बेटा वो नॉन मेटल होता है कार्बन, फिर भी आपका हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। Now the question is why, क्यों ऐसा? अभी आप देखोगे डायमंड का जब chapter four carbon and its compound में इसका स्ट्रक्चर देखोगे ना, इसका कुछ ऐसा स्ट्रक्चर है जिसकी वजह से इतने रिजिड इतने हार्ड होते हैं। लेकिन एक्सेप्शन ध्यान रखना है। और कोई पूछे डायमंड किसका फॉर्म है, आपका आंसर हो जाएगा कार्बन का फॉर्म है। इसका मतलब इसके अंदर क्या हो, कार्बन है, मतलब कार्बन के एटम्स अरेंज होंगे डायमंड के अंदर है। पक्की बात है कि फिगर से बोलो आयोडीन ये नॉन मेटल होने के बावजूद भी आपका लस्चरस है। लीना का लिथियम सोडियम पोटेशियम इतने सॉफ्ट हैं कि आप नाइफ से कट कर सकते हो। Diamond it is the hardest natural substance और ये नॉन मेटल, इसके कार्बन नॉन मेटल है, फिर भी ऐसा है। क्या सभी को ये दो प्रॉपर्टी अच्छे से आ गई? हाँ जी सर, बहुत ध्यान से देखना, ये छोटी छोटी बातें नोट करते चलना ताकि आपको एक भी चीजें ना रटनी ना पड़े, वो सेट हो जाएगी। आ जाओ यहां पर, हाँ लो, और कितनी अच्छी बात है, साथ साथ क्वेश्चन भी करते जाएंगे, आपको बहुत मजा आने वाले। पढ़ा जाए। जनरली आपसे बोला गया है नॉन मेटल्स लस्चरस नहीं होते, अभी आया था ना, नॉन मेटल्स लस्चरस नहीं होते, इनमें से कौन सा नॉन मेटल है जो आपका लस्चरस होगा? आप क्या आंसर देंगे सर? आई ने ओडोनिल लगा लिया and the right answer will be, चौक दे बड़े, आपका iodine is the right answer. Call लोगे? हाँ जी सर कॉल लेंगे। मूव ऑन टू द, आ जाओ। जनरली मेटल्स आपके सॉलिड इन नेचर, इनमें से कौन सा मेटल लिक्विड स्टेट पे आपका रूम टेम्परेचर में पाया जाएगा? वैसे मैंने ये अभी करवाया नहीं है, फिर भी आप गेस कर सकते हो। चलो क्या, अभी इसको वेटिंग में रखो। अगर आप इसका आंसर दे पा रहे हो बहुत अच्छी बात है, आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा कौन सा ऐसा मेटल है, क्योंकि देखो मेटल्स ना आपके रूम टेम्परेचर पे सॉलिड स्टेट पर पाए जाते हैं। ऐसा कौन सा मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे, तो आपको क्या बोलना है, यस अभी ध्यान रखो, बोलो मर क्यों रही है, है मर क्यों रही है, है मर क्यों रही है, लिक्विड दे देंगे, मतलब मान लो बोलो मर्क्यूरी है, लिक्विड दे देंगे तो मर्क्यूरी, यस बच्चा आपका इसका सिंबल Hg होगा। अभी ध्यान रखो इसका हम आगे पढ़ने वाले हैं, आपका Hg is the right answer. और कोई आपसे ये पूछे ना कौन सा नॉन मेटल रूम टेम्परेचर पर लिक्विड है, तो अभी आप पढ़ोगे Br, एंड Br बोले तो आपका ब्रोमीन है, पक्की बात है ना बोलो, हाँ ब्रोमीन पक्का, यस सर। हाँ तो अब इसको याद करने का तरीका सुनोगे, ये आपका मेटल है और ये आपका नॉन मेटल, ध्यान रखना। सुनो बोलो क्या है, बोलो क्या बोलना है, मर क्यों रहा है ब्रो, बोलो मर क्यों रहा है ब्रो, लिक्विड दे देंगे बस, मर क्यों रहा है ब्रो, लिक्विड दे देंगे, मर क्यों रहा है मरकरी, ब्रो से ब्रोमीन और यस लिक्विड दे देंगे। तो ये एक मेटल रूम टेम्परेचर पर लिक्विड है और एक नॉन मेटल रूम टेम्परेचर पर लिक्विड है। कॉल लोगे? हाँ जी सर कॉल लेंगे। अब यहां पर आ जाओ, आ जाओ एंड आ जाओ। चलो क्या देखा जाए, अब हम बात करेंगे यहां पर, ये जो क्वेश्चन है पेंडिंग में छोड़ेंगे, अभी हम इसको पढ़ने के बाद फिर वापस जाएंगे, ठीक है। अब थर्ड आपका स्टेट की बात करते हैं। स्टेट क्या होता है? स्टेट बेसिकली यहां पर हो जाएगा आपका आ, कि वो बाहर से दिखने में कैसा है। आप अभी नोटिस करोगे ना, मैं फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात कर रहा हूं सर, ये फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज में क्या फर्क है? बहुत सिंपल सा है। जब मुझे सपोज इसकी प्रॉपर्टी निकालनी है, इसकी प्रॉपर्टी निकालने के लिए मुझे केमिकल रिएक्शन करवाना पड़ रहा है, तो केमिकल रिएक्शन करने के मान लो मेटल है, अब मुझे चेक करना है कि आपके पास ये ऑक्सीजन से कैसे भिड़ेगा, तो मेटल को ऑक्सीजन से भिड़वाना पड़ेगा, रिएक्ट करवाना पड़ेगा, और that is a chemical property. But अगर मैं इसको देख के बता पा रहा हूं अच्छा ये ब्लैक रंग का है, इसकी हाइट लगभग 15 सेंटीमीटर है, तो ये सारी जो प्रॉपर्टी होती है वो आपका फिजिकल है, पक्का ना। फिजिकल जो देख के आप बता सको, देख आप मेजर करके बता सको, इसको बिना छेड़खानी करे, इसके बिना प्रॉपर्टी चेंज करे, आप जो जो प्रॉपर्टी बता सकते हो देखकर या मेजर कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड फिजिकल। जैसे इसका मास कितना है, इसको रखो मेजर कर लो, क्या इसको चेंज करना पड़ेगा? नहीं, तो मास कैसी प्रॉपर्टी है? फिजिकल है, पक्का दिख रहा है, शाइनिंग सरफेस है, फिजिकल प्रॉपर्टी है। अरे वाह कितने अच्छे बच्चे हैं। चलो क्या देखा जाए तो ऑब्वियस सी बात है, मेटल्स आपके ये आपके सॉलिड्स होते हैं और ये लो पॉइंट आ गया, एक्सेप्ट आपका मरकरी, इसका सिंबल आपका Hg है। मरकरी एक ऐसा मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे कौन से स्टेट पर पाया जाएगा? And the answer is liquid state पर पाया जाएगा। मरकरी का आपने सुना होगा थर्मामीटर के अंदर जो फ्लूइड ना जो राइज होता है, दैट इज योर मरकरी, पक्का? यस सर, आ जाओ। अब यहां पर नॉन मेटल्स की बात करते हैं। यस सर, नॉन मेटल्स कौन से स्टेट पर पाए जाएंगे? द आंसर इज आपका सॉलिड्स और गैसियस है। जैसे सल्फर का पाउडर देखा था आपने, nitrogen gas, hydrogen gas, oxygen gas, ये सब गैसियस स्टेट पर है। बट एक ऐसा नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड है, and that is your bromine. Symbol बोलो आपका बी आर हो जाएगा। कर लोगे ना, आपको कैसे ध्यान रखना बोलो क्या है, बोलो मर क्यों रहा है, बोलो मर क्यों रहा है ब्रो, मर क्यों रहा है ब्रो, मेरा लिक्विड पी ले, है ना, मर क्यों रहा है ब्रो, लिक्विड पी ले, तो बी पास मर क्यों रहा है ब्रो, मरकरी और ब्रोमीन और आपका हो जाएगा लिक्विड है। कर लोगे? यस या नो? हाँ जी सर, आगे बढ़ा जाए। चलो बात करते हैं चौथे प्रॉपर्टी की, देखा जाए हो जाएगा आपका मेलिएबिलिटी।
ये क्या होता है सर? और कुछ दिख रहा है आपको? ये क्या बताओ? दिस इज मरकरी, ये आपका मरकरी, ये आपका रूम टेम्परेचर पे लिक्विड आ जाओ। और ये रहा देखो, ये रहा ब्रोमीन, ये आपका बी आर बोले तो आपका ब्रोमीन है। फिगर से ध्यान रखना, बहुत लंबे समय तक याद रहेगा। ये क्या कर रहे हो आप? ये मान लो ये गोल्ड का ऐसा था, आपने हैमर से भट भट इसके टांटे मारा <laughs> और इसको थिन शीट में बना दिया। आप एल्यूमिनियम फॉइल का इस्तेमाल करते हो ना, सेम सिल्वर फॉइल है, ये सब क्या है? मेटल को हैमर से बीट करके आपने थिन शीट में कन्वर्ट कर दिया है। And this property is called malleability. देखो जब प्रॉपर्टी की बात करोगे तो आप बोलोगे मैलिएबिलिटी। बच्चे ना मैलिएबिलिटी और मैलिएबल, ये वैसे इंग्लिश का डिफरेंस है। मैलिएबिलिटी एक नाउन है और मैलिएबल एक एडजेक्टिव है। संतोष सर इंग्लिश की बातें कर रहे हो? हाँ बेटा इंग्लिश अच्छी है मेरी, आ जाओ। तो अगर आपको बोलना है कि मेटल्स आर डैश, तो मैलिएबिलिटी नहीं बोलोगे, मेटल्स आर मैलिएबल उसकी एडजेक्टिव है। और आपको बोलना है कि metal show the property of malleability, कौन लोगे ना? यस सर। तो बोलो metals can be beaten into thin sheet, इसी को मैलिएबिलिटी कहते हैं। और कोई आपसे पूछे सबसे बेस्ट मैलिएबल मेटल कौन है, आप गेस करो <laughs> आप गेस करो पहले। यस आंसर इज बोलो आपका गोल्ड एंड सिल्वर। गोल्ड और सिल्वर आपके बेस्ट मैलिएबल मेटल्स हैं। और गोल्ड का सिंबल क्या हो जाएगा? AU, और सिल्वर का सिंबल क्या हो जाएगा? Ag। AU and Ag are the most malleable metals है, पक्का? ओके सर। और जो नॉन मेटल्स हैं आपके नॉन मैलिएबल है, कोई भी एक्सेप्शन दिखने को नहीं मिलता है, पक्का ना? देखो ये क्या है आपका सिल्वर, ये क्या आपका गोल्ड, मोस्ट मैलिएबल मेटल है। ये कौन सी प्रॉपर्टी बच्चा? मैलिएबिलिटी। ये क्या है? मरकरी आपका लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। ये क्या है? ब्रोमीन जो कि नॉन मेटल है और रूम टेम्परेचर पे आपका लिक्विड होता है। ये सब कुछ ध्यान रखोगे ना, बहुत आगे जाओगे। आगे बढ़े क्या? आ जाओ पांचवे प्रॉपर्टी में। उससे पहले अब मेरे ख्याल से आप ये क्वेश्चन कर सकते हो, आ जाओ। इनमें से कौन सा नॉन मेटल है जो कि आपका लिक्विड है? बोलो कौन सा नॉन मेटल आपका लिक्विड है? सोचो जल्दी से। ब्रो मर क्यों रहा है, मर क्यों रहा है ब्रो, सोचो। And the right answer is bromine. Symbol की बात की जाए तो बी आर हो जाएगा। चलो रिकॉल करते हैं, कार्बन का वो कौन सा फॉर्म है जो कि हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है? सर डायमंड है ना। आ जाओ, चलो क्या है, move on to the next question. नहीं है क्वेश्चन, और सीधा आ जाओ फिफ्थ पॉइंट पे, and that is called your ductility. ये क्या है बीफास, ये क्या है? अभी आपने देखा कि मेटल्स को बीट करके थिन शीट में कन्वर्ट कर सकते हो, और यहां बोलो कि आपका जो मेटल्स है, मेटल्स को आपने ड्रॉन करके थिन वायर में कन्वर्ट कर दिया है। And this property is called ductility. जितने भी इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन के लिए वायर्स होते हैं, कौन से होते हैं? मेटल के बने होते हैं। अभी पढ़ोगे metals are good conductors of electricity, done है क्या? हाँ जी सर। तो आपने क्या बोलना है? बोलो metals can be drawn into thin wire, इसी को बोलते हैं आपका डक्टिलिटी। बट नॉन मेटल कह रहे हम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे, दे आर नॉन डक्टाइल। ये नॉन डक्टाइल होते हैं, आप उसको ड्रॉन करोगे वो टूट जाएगा।
पक्का ना? एग्जैक्टली सर आ जाओ। ये तो बहुत कॉमन है, बचपन से अगर हमने साइंस का कोई प्रैक्टिकल किया वो ये वाला है। हमें एक बल्ब दे दिया जाए और एक बैटरी दे दिया जाए, हम जोड़ के उसको जला देंगे सर, अगर कंडीशन सब ठीक हो तो। ये क्या देखो क्या है, यहां पर ये आपका सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बैटरी है, यहां पर ये बल्ब है, ये आपका स्विच है अभी ऑन है, और यहां पर क्लिप ए और बी है, इसके बीच में स्पेस है। तो अगर मैं यहां पर कुछ भी ऐसा मटेरियल इंसर्ट करता हूं जो कि मेटल है तो आपका ये ग्लो कर जाएगा। इसके अलावा मैं नॉन मेटल को इंसर्ट करूंगा तो ग्लो नहीं करेगा। इसका मतलब जो मेटल्स होते हैं, आप पढ़ोगे बहुत डिटेल पे चैप्टर 11 इलेक्ट्रिसिटी पर कि मेटल्स के पास फ्री वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये अभी समझ में आएगा चैप्टर 11 पे, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं। तो सिंपल से बेटा, metals are good conductors of heat and electricity. Heat का बेस्ट एग्जांपल है। और डू नॉट वरी, आप सर संतोष सर ये बताओ एनसीईआरटी की एक्टिविटी नहीं करवा रहे हो? हैंड्स अप। आप तो कह रहे थे मैं एनसीईआरटी की हर एक लाइन कराता हूं बच्चा। स्टार्टिंग के 4 से 5 एक्टिविटी काम की नहीं है। अभी देखोगे मैंने 7वीं या 8वीं एक्टिविटी कराई हुई है। तो ये आपका एक्टिविटी बहुत सिंपल सा है, ऐसे क्वेश्चन बनने के चांस ही नहीं है। तो ऐसे में हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बल्ब ग्लो करेगा ये, ये तो नहीं <laughs> कर सकते ना। आ जाओ, सेम ऐसी आपकी एक्टिविटी बेटा। देखो यहां पर है क्या, यहां पर आपके पास एक बर्नर है, ऊपर ना ये देखो एक लैंप है और ये स्टैंड है बच्चा, और यहां पर आपने एक मेटल का वायर ऐसे फिट कर रखा है। बोलो हाँ। इसके एक एंड में आप क्या कर दो बेटा, एक आपके पास बोलो ये पिन की मदद से ना एक पिन है और वहां पर एक आपका वैक्स भी है, वैक्स जानते हैं मोम, मोम है। तो आप इसे यहां गर्म करोगे तो हीट बोलेगा इधर चला मैं उधर चला, जाने कहां मैं किधर चला। हीट आपका इस मेटल वायर में फ्लो करेगा, यहां से यहां की तरफ, यहां से यहां की तरफ। तो क्या मेटल्स आपके यहां पर हीट को कंडक्ट कर रहे हैं? आपका आंसर यस है। सर बर्तन ऐसी तो काम करता है, हम बर्तन को गर्म करेंगे तो बाकी एंड गर्म हो जाता है। क्यों? मेटल्स हीट को कंडक्ट करते हैं। चलेगा? यस सर, बोला जाए metals are good conductors of heat and आपका इलेक्ट्रिसिटी। पक्की बात है क्या? और, और यहां पर कौन बेस्ट है आप बताओ मुझे। जिन बच्चों ने मेरे साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी पढ़ लिया उनको पता होगा बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आपका सिल्वर है। तो सर सिल्वर के वायर क्यों नहीं होते? भैया हम इतने अमीर नहीं है ना, हम तो यूट्यूबर हैं। <laughs> जस्ट किडिंग यार, बहुत प्यासा है बेटा, आप सबका प्यार है। और सिल्वर और copper are the best conductors of heat, और ऐड कर लो इलेक्ट्रिसिटी, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी। कॉल लोगे? यस सर कॉल लेंगे। तो हम कॉपर का यूज क्यों करते हैं? क्योंकि कॉपर जो आपका सस्ता है एज कंपेयर टू आपका सिल्वर है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से ये सीखने वाली बात बच्चा, ये एक्सेप्शन है। बोलो क्या, बोलो क्या कि आपके पास सारे metals good conductors of heat and electricity होते हैं, बट एक्सेप्शन है। अब इसके लिए मुझे थोड़ी नौटंकी करनी पड़ेगी, और नौटंकी के लिए मैं मुझे फोन लेना पड़ेगा अपना, आ, ऐसे हेलो, हाँ यार बहुत गर्मी हो रही है, कहां जाऊं?
पब में आ जाऊं? हाँ जी हाँ जी हाँ जी, पब में आ जाऊं, हाँ जी पब में आ जाओ, हाँ जी, क्योंकि वहां हीट ना कंडक्ट नहीं हो पा रही है, तो छत से हीट नहीं आ पा रही है, तो हमें ठंडा ठंडा फील होगा। पब आ जाओ, हाँ जी, पब आ जाओ, हाँ जी, फोन को साइड रख दो, बोलो क्या है? पब, हाँ जी, पब से हो जाएगा लेड और हाँ जी से हो जाएगा मरकरी। ये ऐसे मेटल्स हैं जो कि पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है। कैसे याद रखा? पब आजा, हाँ जी, क्योंकि हीट कंडक्ट नहीं हो पा रहा। ये ऐसे मेटल्स हैं जो कि पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है। सीबीएसई ने क्वेश्चन पूछा हुआ है। पब हाँ जी, कौन से मेटल्स हैं जो कि पुअर कंडक्टर है? गुड सबको पता बच्चा, बहुत सारे हैं, बट पुअर आपको ध्यान रखना। हंड्रेड परसेंट है क्या? यस सर। अब यहां पर आ जाओ कि sir metals are good conductors of electricity but non metals are poor conductors of heat and electricity. पक्की बात है, बट यहां पर देखा जाए बेटा, क्या सभी को दिख रहा है? बोलो हाँ जी सर। ये बोलो क्या आपका, ये क्या है आपको दिख रहा है सभी को? हाँ जी, ये आपका हो जाएगा, आ, ये तो बेटा लेड है, ये आपका पीबी है, ये आपका लेड है और ये आपका मरकरी है। यहां आई थिंक पिक्चर मेंशन नहीं बेटा, ग्रेफाइट आपने देखा होगा, पेंसिल का देखा, पेंसिल के अंदर जो ब्लैक रंग का होता है दैट इज ग्रेफाइट है। और ग्रेफाइट भी आप मानोगे नहीं बच्चा, कार्बन का ही फॉर्म है। मैं आपको एक बात यहां सिखाना चाहता हूं बेटा, कार्बन के ना एग्जाम्पल सुनो। जैसे मान लो मैं अभी आपको दिख रहा हूं, डन है क्या? और मैं अभी यहां पर जो है, अभी मैं अभी, अ, टीचर की तरह लग रहा हूं आपको, ठीक है। अब मैं बिल्कुल बिल्कुल शर्ट वर्ट पहन लूं और मस्त सी और ये टोपी लगा लूं और जेंटलमैन, चाहे जेंटलमैन हो, चाहे मैं अपनी तारीफ करनी जरूरी सर आपको, हाँ बेटा, तो जेंटलमैन हो, चाहे आपका टीचर हो, चाहे आपके मंतोष सर हो, बाहर से दिखने में आपको अलग अलग लगेंगे, बट अंदर से सबकी प्रॉपर्टी सेम होगी। तो वैसे ही कार्बन है, बाहर से दिखने में देखो डायमंड, आपका ग्रेफाइट, और पढ़ोगे एक चैप्टर फोर में फ्लोरेंस होता है, ये अलग अलग है, बट इसके अंदर झांकोगे ना तो कार्बन ही नजर आएगा। तो कार्बन के अलग अलग दिखने वाले फिजिकल रूप को different forms of carbon, different physical forms of carbon are called allotropes. इसको नोट कर लो, इसे हम आगे पढ़ेंगे बच्चा, एलोट्रॉप्स है। तो आप मानोगे नहीं अगर आपसे कोई पूछे क्या डायमंड के अंदर भी कार्बन है? यस सर। क्या ग्रेफाइट के अंदर भी कार्बन है? यस सर। तो इतना अलग क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो एटम्स हैं उनका अरेंजमेंट अलग-अलग होता है, जो कि चैप्टर फोर का पार्ट है। अब इसी तरह जाने को कार्बन के अलग-अलग रूप्स को क्या बोलते हैं बच्चे? आपका एलोट्रॉप्स कहते हैं। तो ये जो आपका ग्रेफाइट है ये कार्बन का ही फॉर्म है और ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। कौन सा non metal good conductor of electricity? Answer क्या हो जाएगा सर? बोलो बच्चा। हाँ जी, ग्रेफाइट है। कर लोगे एग्जैक्टली, मेटल्स होते ही हैं, कुछ एक्सेप्शन भी देखे हमने। तो ये जो एक्सेप्शन है बार बार मैं कह रहा हूं इसको ध्यान रखना है। कर लोगे फिर से बोलो। अब यहां पर एक क्वेश्चन मैंने छोड़ा था बेटा बीच में, ये वाला बोलो क्या?
अब पढ़ा जाए, the ability of metals to be drawn into thin wire is known as, metals से अगर आप थिन वायर बना सकते हो उसे क्या कहा जाएगा? And the right answer is ductility. पक्का ना? एग्जैक्टली सर आ जाओ, चलो चलो, और यहां पर आ जाओ, और ये हमने पढ़ लिया। चलो जनरली जो आपके नॉन मेटल्स होते हैं, be fast, generally non metals जो होते हैं ये गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होते। कौन सा यहां पर गुड कंडक्टर होता है? अभी देखा था वो कार्बन का कौन सा रूप है, दैट इज योर ग्रेफाइट। देखो मैं इसी की बात कर रहा था, देखो बोला जाए, बोलो ये आपका डायमंड, ये गोले करो डायमंड, आपका ग्रेफाइट और फुलरिन है, जो हम चैप्टर फोर में पढ़ेंगे। ये तीनों आपके कार्बन के एलोट्रॉप्स हैं। तो ऐसा ना क्वेश्चन आ सकता है, बोलो क्या कार्बन का वो कौन सा एलोट्रॉप है जो कि हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है डायमंड। कार्बन का वो कौन सा एलोट्रॉप है जो कि good conductor of electricity, that is your आपका ग्रेफाइट है, और इसके बारे में पढ़ोगे, ओके ना? यस राजा, चलो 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 के आ जाओ यहां पर। अब now we have the question, ये भी हैव द प्रॉपर्टी नंबर आपका, आ, सेवन, डेंसिटी। आप सबने डेंसिटी के बारे में पढ़ा होगा, डेंसिटी को डिफाइन करते हैं। डेंसिटी होता है आपको इसको ना रो से दिखाया जाता है, and this is your mass upon पे वॉल्यूम। बोलो मास अपॉन पे वॉल्यूम, पक्की बात है बच्चा, यस नो क्या? ठीक है। तो आपके जो मेटल्स होते हैं उनकी वो अभी सी बात है सॉलिड स्टेट पर है, सॉलिड की डेंसिटी ज्यादा होती है बच्चा किससे, लिक्विड से, और लिक्विड्स की ज्यादा होती है गैस से, पक्की बात है। तो जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड हैं, तो ऑब्वियस सी बात है मेटल्स की डेंसिटी ज्यादा होती है। बट याद आया कुछ, ली की नाक इतनी सॉफ्ट है, लिथियम सोडियम पोटेशियम ये सॉफ्ट होते हैं ना, तो इनकी डेंसिटी कम है, इनको नाइफ से भी कट कर सकते हैं। पढ़ा जाए जनरली हैव हाई डेंसिटी, बोला जाए हाई डेंसिटी, और यहां पर ये हाई मेल्टिंग पॉइंट भी होता है। यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला। अच्छा मेल्टिंग पॉइंट क्या है आपको पता होना चाहिए। एक ऐसा टेम्परेचर जहां पर सॉलिड पिघलना चालू करेगा, क्या बन जाएगा आपका liquid, and that is you called melting point है, जिस पॉइंट पे वो मेल्ट होना चालू हो जाएगा। ऐसे आइस एट जीरो डिग्री सेल्सियस। अब यहां पर आ जाओ, तो जो एक्सेप्शन है बोलो क्या, वो लिथियम ली आपका सोडियम आपका Na और आपका पोटेशियम, बोलो क्या है, ये ऐसे मेटल्स हैं जो कि आपका लो डेंसिटी शो करेगा। और दूसरी बात है, यहां क्या लिखा बेटा कि मेटल्स के हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। बोलो जा काशी, जा काशी तो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। बोलो जा काशी, जी ए और आपका सी एस, जी ए और सी एस बच्चा बोला जाए ये क्या है संतोष सर, तो जी ए से आपका हो जाएगा गैलियम और सी एस से आपका हो जाएगा सेशियम। बोलो आपका सेशियम। ये ऐसे मेटल्स हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, इतना कम होता है कि अगर इसे आप हाथ में रखोगे ना तो हाथ क्या जो पाम है, ये जो पाम है ना, पाम हथेली है, हथेली के हीट से मेल्ट हो जाता है। रिपीट, गैलियम और सेशियम का मेल्टिंग पॉइंट इतना कम है कि ये आपके पाम के हीट से मेल्ट हो जाते हैं। तो क्या ये भी एक्सेप्शन है? कैसे याद रखा? जा काशी, जा काशी तो बहुत मेल्ट, जल्दी मेल्ट हो जाता है, तो बहुत सॉफ्ट है रे, जा वहां से कटोर हो गया, पक्की बात है? हाँ जी सर। और जो नॉन मेटल्स हैं बोलो उनकी डेंसिटी कम होती है, उनका मेल्टिंग पॉइंट भी कम होगा। ये तो बहुत कॉमन है, जब हम स्कूल में होते हैं ट्रिन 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 घंटी बज के घर जाओ, मेटल्स को आप मारोगे ना ऐसे टंग टंग तो वो रिंगिंग साउंड देगा। अरे देखो चेक करो, रिंगिंग साउंड नहीं दिखा जाओ, नहीं है, नहीं है, अरे मेटल ही नहीं इधर, <laughs> मेटल मारो रिंगिंग साउंड आएगा। And this is your called sonoricity, ringing sound है। Metals produce a sound on striking a hard surface है, लेकिन आपके जो नॉन मेटल्स हैं वो आपके सोनोरस नहीं होते हैं। कौन लोगे? चलो क्या बताओ कौन है? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये बहुत खास है, इनकी डेंसिटी कम, ये इतने सॉफ्ट होते हैं कि नाइफ से कट किया जा सकता है। और आगे पढ़ोगे केमिकल प्रॉपर्टीज में कि इनको ना बचा क्या है, देखो केरोसिन के ऑयल में इमर्स करके रखा गया क्योंकि बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, एक्सीडेंटल फायर से प्रिवेंट करने के लिए इसको डिबो के रखा जाएगा। ये क्या है सर? रिंगिंग साउंड है, बोलो सोनोरसिटी। हंड्रेड परसेंट है क्या इसका इस्तेमाल इलेक्ट्रिक बेल में किया जाएगा? चलो क्या है, अब यहां पर मैंने आपसे कहा था बोलो क्या कि जो एनसीईआरटी की एक्टिविटी 3.8 है वो काम की है, उससे पहले छोटा सा एक रिकैप बोलो क्या, जल्दी से आ जाओ। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बोलो कि आपका बी फास्ट, देखो lustrous shining surface, hardness, metals आपके हार्ड होते हैं और मेटल्स आपके शाइनिंग सरफेस रहेंगे तो लस्टरस होंगे और साथ में एक्सेप्शन आपका आयोडीन हो जाएगा। ली की नाक बहुत सॉफ्ट है, इतने सॉफ्ट है कि नाइफ से कट कर सकते हैं, वो आपका एक्सेप्शन है। और यहां पर ग्रेफाइट, यहां पर डायमंड बच्चा एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। उसके बाद बच्चे बात की जाए तो यहां पर स्टेट की देखा, मरकरी रूम टेम्परेचर पर लिक्विड, ब्रोमीन रूम टेम्परेचर पर लिक्विड, और मैलिबिलिटी, मेटल को बीट करोगे हैमर से थिन शीट में बदल जाएगा मैलिबिलिटी। और सबसे बेस्ट कौन है? गोल्ड और आपका सिल्वर है। अब यहां पर आ जाओ, फिर देखा डक्टिलिटी, मेटल को खींचोगे थिन वायर में बदल जाएगा, दैट इज कॉल्ड डक्टिलिटी। और मेटल्स आपके good conductors of heat and electricity होते हैं, बेस्ट कौन सा? सिल्वर एंड कॉपर। और पुअर कौन सा? पब। हाँ जी, अब यहां पर आ जाओ, बोलो क्या नॉन मेटल्स आपके poor conductors but exception is there graphite है। और फिर हमने क्या देखा आपका डेंसिटी, तो मेटल्स की डेंसिटी ज्यादा होती है, इनकी कम है, exception is there sonoricity, ringing sound है। अब यहां पर ये जो एक्टिविटी 3.8 है बच्चा, ये बहुत काम की है और इसको वीआईपी लिख लो। यहां का जो कंक्लूजन है, यहां से मैं जो कंक्लूजन निकालने वाला हूं वो आपके बहुत ज्यादा काम का है।
पक्का है क्या? आ जाओ, देखा जाए बी फास्ट। देखो है क्या, और ये आपको इतना कठिन नहीं लगेगा बिकॉज आपने जब chapter first chemical reactions and equation पढ़ा तो वहां सेम है। टेक अ मैग्नीशियम रिबन, कुछ याद आया मैग्नीशियम रिबन? हाँ जी सर, मैग्नीशियम का रिबन लेना है और कुछ आपका सल्फर का पाउडर। देखो यार बी फास्ट, ये बोलो कि आपका ये मैग्नीशियम का रिबन है और ये रहा आपका सल्फर का पाउडर है। हंड्रेड परसेंट है क्या? चलेगा? यस सर, ठीक है। बर्न द मैग्नीशियम रिबन, अब जाओ, अब मैग्नीशियम के रिबन को बर्न करना है, सिंपल सी बात है। अब इतना तो आप केमिस्ट्री सीख चुके हो, जब मैं बर्निंग की बात करूंगा तो आपका जो एमजी बेटा, एमजी किससे कंबाइन करने वाला बोलो? O2 से, और क्या बन जाएगा आपका? ये बनेगा एमजीओ। पक्का बैलेंस करना मेरे बच्चों को बहुत अच्छे से आता है। तो आपके पास यहां पर जो पाउडर इकट्ठा होगा व्हाइट रंग का, that is your magnesium oxide है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, यहां पर आपने किया क्या है, मेटल को ऑक्सीजन से करवाया है, तो क्या मैं इसको मेटेलिक ऑक्साइड कह सकता हूं? बोलो हाँ। जब मेटल को आपने ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाया तो क्या बन जाएगा बोलो? मेटल का ऑक्साइड मेटेलिक ऑक्साइड से। यहां पर आ जाओ, सेम देखो, अच्छा आप सेकंड देखोगे, आपके पास देखो क्या है, ये स्पैटुला है और यहां सल्फर का पाउडर है। आप सल्फर को ना सेम बर्न करोगे आपका तो क्या बनेगा आपका SO2, that is your sulphur dioxide gas है। ये आपका गैस है और ये आपका पाउडर है and that is your in solid state है। हंड्रेड परसेंट देखो पढ़ा क्या लिखा है, बर्न द मैग्नीशियम रिबन किया हमने, बोलो हाँ, और कलेक्ट द एशेस, ये है क्या बेसिकली आपका MgO है, पक्का ना? यस सर। अब जो ऐश इकट्ठा हुआ है क्या करना भी फास्ट, तो क्या मैं इसको मेटल का ऑक्साइड कह सकता हूं? यस सर। यहां पर आ जाओ, जब नॉन मेटल को आपने ऑक्सीजन से करवाया तो ये जो बनेगा इसे क्या बोलेंगे यार, नॉन मेटल का ऑक्साइड है। ये मेटल का oxide and this is your non metal का ऑक्साइड। बताओ कार्बन डाइऑक्साइड मेटल का ऑक्साइड की नॉन मेटल का? सर ये नॉन मेटल का, ये आपका A L two O three aluminium oxide है बच्चा, ये मेटल का है, पक्की बात ना, ये तो आपका आ गया कैसे किया मैंने? हाँ जी सर। अब जो ऐश इकट्ठा हुआ है, बी फास्ट, ये जो ऐश इकट्ठा हुआ उसको पानी में डिसॉल्व करना है। आ जाओ देखो, तो आपका जब एम जी ओ ना, आप इसको पानी में डुबोगे आपका एच टू ओ से, तो क्या बनने वाला देखो, ये मेटल का ऑक्साइड है, जब आपको वाटर दोगे ना तो ये बन जाएगा आपका मेटल का हाइड्रो ऑक्साइड। बी फास्ट बोलो, मेटल का हाइड्रो ऑक्साइड है। तो ये जो बना है इसका सोल्यूशन पढ़ा जाए क्या लिखा है, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, collect the ashes formed and dissolve them in water, क्या बनेगा आपका एम जी आपका ओ एच का ट्वाइस बन जाएगा। एंड अब इसको चेक करना है किससे, आपका रेड और ब्लू लिटमस से। तो अभी आप देखोगे ये आपका बेसिक इन नेचर है, बी फास्ट, ये आपका बेसिक इन नेचर है, और अगर बेसिक इन नेचर है तो ये तो आपने ऑब्जर्व करोगे ना कि आपको पता है रेड वाला ब्लू हो जाएगा बट ब्लू वाला रेड नहीं होगा, बिकॉज बेस जो होते हैं वो रेड को ब्लू करेंगे। तो हम क्या देखें बच्चा, यहां पर ये जो है वो रेड लिटमस को क्या कर देगा, ब्लू कर देगा। इसका मतलब यहां पर जो मेटल के ऑक्साइड का जब आपने सोल्यूशन बनाया, बी फास्ट, मेटल के ऑक्साइड का जब आपने सोल्यूशन तैयार किया उसका नेचर बोलो क्या बेसिक है। ये कंक्लूजन है। आई रिपीट, बोलो आपका मेटल के ऑक्साइड का सोल्यूशन लोगे तो बेसिक इन नेचर है। इसको मैंने बहुत पहले याद करवाया होगा। बोलो क्या, मॉब, एम ओ बी, बोलो M O B, mob, metallic oxides का नेचर बोलो क्या बेसिक है। हंड्रेड परसेंट है क्या, सेम बच्चा यहां पर करना है। अब जो यहां पर क्या लिखा है देखो, is the product formed on burning magnesium acidic और बेसिक है। मुझे बताओ यहां पर जो प्रोडक्ट बना है उसका नेचर बोलो क्या बेसिक है। सर आपको कैसे पता चला, क्योंकि उसने रेड को ब्लू करा। सेम ये कहानी यहां भी करनी है। अब यहां पर आ जाओ, सेम वही कहानी है। आपने पहले बोलो क्या किया बेटा, आपने सल्फर को बर्न किया तो एस आपका O2 से कंबाइन कर गया आपका SO2 and that is your sulphur dioxide है। इसका भी आपको यहां पर वाटर को ऐड करना है और उसको यस इसको शेक कर दो। तो मुझे बताओ ये जो SO2 है वो किससे भिड़ने वाला बच्चा, वाटर से क्या बनेगा? यस सर ये बनेगा H two S O three. ये नया आपके लिए सीखने के लिए है। ये सल्फ्यूरिक एसिड नहीं बच्चा, ये सल्फ्यूरस है। बोलो क्या आपका, ये सल्फ्यूरस एसिड है, ये आपको ध्यान रखना है। जब आपने SO2 को वाटर से करवाया ना तो ये बना। अब मुझे बताओ ये एसिडिक इन नेचर होगा ना, तो पूछा हुआ है कि बताओ ब्लू और रेड से चेक करो। मुझे बताया जाए बच्चा कि यहां पर ये क्या करेगा। सर अगर एसिड है ना तो पक्का ये ब्लू को रेड करेगा। ये तो मैं आपसे बोल रहा हूं एसिड है, बट वो आप खुद ऑब्जर्व करोगे कि वो रेड को चेंज नहीं करेगा बट ब्लू को रेड कर देगा। इसका मतलब जो प्रोडक्ट बना है यहां पर वो एसिडिक है बेसिक बच्चा, बोलो आपका एसिडिक है, और वही सीखना है। बोलो क्या है आपका एन, आपका एम ओ ए, बोलो नमो। अभी आपने यहां क्या बोला आपका, बोलो मॉब। मैंने इसको याद कैसे करवाना है बोलो, जो मॉब है, मॉब पता क्या होता है आपको, बदमाश, जो गुंडे होते हैं, है ना, बेसिकली जो डिशुम डिशुम करते हैं, तो मॉब है, ठीक है, डकैत कह सकते हो आप, ठीक है, वो जो आपके डाकू होते हैं तो डकैती करते हैं ना, तो मॉब क्या कर रहे हैं, वो अच्छे बच्चे बन गए हैं और वो नमो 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 कर रहे हैं, बी फास्ट। मॉब के ये संतोष सर का रूल है। बोलो क्या मॉब क्या करे, नमो नमो नमो। ये गंदा हो गया, ये मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे मार्क्स कट जाएंगे प्रैक्टिकल में। <laughs> आ जाओ, यस बेटा, मॉब क्या करे, नमो नमो। तो मॉब से मेटेलिक ऑक्साइड बेसिक और नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स आपका एसिडिक इन नेचर है, ये आपको ध्यान रखना है। ये देखो लिखा बेटा कैन यू राइट इक्वेशंस, ये बच्चा पूछा गया, इंपॉर्टेंट है, इसीलिए दोनों की इक्वेशन मैंने आपको लिख के दिखाई, आप वहां से कर सकते हो, कर लोगे ना एग्जैक्टली सर। यहां बना सल्फ्यूरस एसिड और यहां बना मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का सोल्यूशन। अगर आप रिलेट कर पाओ ना, जैसे एग्जांपल कैल्शियम था, याद है कैल्शियम को आपने वाटर से, बी फास्ट जस्ट सेकंड बच्चा, कैल्शियम ऑक्साइड को आपने वाटर से कराया था, याद है, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस में आपका वाटर था, क्या बना था आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो अब आप मुझे बताओगे अगर ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सोल्यूशन है, बी फास्ट, तो इसका जो सोल्यूशन है उसका पीएच सेवन से ज्यादा होगा या पीएच सेवन से कम है। अगर आप मुझसे ये पूछ रहे हो कि सर पीएच क्या होता है बेटा, तो आप chapter second acid base and salt पढ़ो, अनअकैडमी के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, मैंने बहुत डिटेल पे कराया हुआ है पक्का। चलो अब यहां पर आ जाओ, चलो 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 अब रिकैप करते हैं। रिकैप करें क्या, ये सारी फोटोज से अगर आप रिकैप कर पा रहे हो, ये फोटोज लेने का एक ही मतलब था, अगर आपने अभी तक जो पढ़ा उसकी मदद से आप रिकैप कर पा रहे हो, इसका मतलब आपने बहुत ध्यान से फिजिकल प्रॉपर्टीज को मास्टर कर लिया। इसके बाद हम क्या सीखने वाले हैं बेटा, chemical properties of metals, physical properties, then आपको केमिकल प्रॉपर्टीज, ऐसे करते करते पूरे चैप्टर को हम यहां पर मास्टर कर लेंगे। हंड्रेड परसेंट है क्या? हाँ जी सर, चलो क्या है अब देखते हैं। और मुझे ईमानदारी से बताना, one two three four five six seven eight, eight में से आपने कितने को रिकॉल कर पाए बताओ। पहले फिगर को देख के आप क्या बता पा रहे हो जल्दी से, तीन सेकंड मिलेंगे सोचने के लिए। One two three, yes sir, कि आपने पढ़ा था कि मेटल्स आपके हार्ड होते हैं, बट बोलो ली नाक, ली की नाक इतनी सॉफ्ट है, लिथियम सोडियम पोटेशियम ये ऐसे मेटल्स है जिसको आप नाइफ से कट कर सकते हो, वो आपने यहां से सीखा था। हंड्रेड परसेंट है बच्चा, यहां पर आ जाओ, क्या सीखा देखो, मेटल को जब हैमर से बीट करोगे तो वो थिन शीट में बदल जाते हैं, and this property is called, बोलो मेलिएबिलिटी। तो metals are malleable, non metals are non malleable, ठीक है। तीसरा बोलो आपका तीसरा, लिथियम सोडियम पोटेशियम सेम वही है बच्चा कि पहली बात तो ये सॉफ्ट है, दूसरी बात इनकी डेंसिटी कम होती है, हाँ ना। और ये पढ़ोगे जब हम केमिकल प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे कि आपको इनको एम, जो है केरोसिन के ऑयल में इमर्स करके रखना होता है। बोलो ये कौन सी प्रॉपर्टी है? पहली बात तो ये सब कॉपर वायर है, तो metals are good conductors of electricity, साथ में मेटल्स को ड्रॉन करके आपने थिन वायर में बदल दिया, this called ductility. Metals are ductile, non metals are non ductile. आ जाओ यहां बोलो क्या है सर, अगर क्लिप ए और बी जो ना जगह है ना बेटा, वहां पर आप मेटल को इंसर्ट करोगे तो क्या इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो जाएगी? Yes sir, metals are good conductors of electricity. और यहां पर आ जाओ सर, हमने देखा था कि जो वैक्स है वो मेल्ट हो जाता है, इसका मतलब हीट जा रही है, तो metals are good conductors of heat also. और मुझे आप बताना कौन से मेटल्स जो है poor conductor, poor conductor of heat है, वो याद है? पब, हाँ जी, लेड और साथ में मरकरी। आ जाओ, रिंगिंग साउंड सोनोरसिटी, और यहां पर डायमंड, ये कार्बन का एलोट्रॉप है जो कि हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। डन, यस सर। अब मुझे जरूर बताना कि आठ में से आपके कितने सही थे। चलो क्या है, ये आपके एनसीईआरटी में सारे पॉइंट्स हैं जिनको हम पढ़ चुके हैं, बस एक बार रिकैप कराता हूँ बेटा, point to be kept in mind. Exactly मैंने एनसीईआरटी की लाइन ली गई है। आप बिल्कुल ना, अगर आप अनअकैडमी के Santosh Bhatt Sir से, एबी के एस जे के फैमिली से कर रहे हो, निश्चिंत हो जाओ, एनसीईआरटी की मैं एक भी लाइन मिस नहीं करवाऊंगा। मैं फिर से बोलूंगा, आपका फाउंडेशन फाउंडेशन फाउंडेशन, लोग आपको कहते चले जाएंगे, बट अगर आपको फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करना है तो you have to master NCERT.
एनसीईआरटी को अगर आपने मास्टर कर लिया तो अपने फाउंडेशन का लगभग 60 से 70% कवर कर लिया। बच्चे ना बहुत ज्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं, ज्यादा पढ़ने की कोशिश मत करो, शॉर्ट में जो आपके पास है उसे कवर करो। जब वो हो जाएगा तो नेक्स्ट बुक की तरफ जाओ, तो ऐसे बनेगा आपका फाउंडेशन। डन, ठीक है। पढ़ते हैं सिर्फ बच्चों की, बच्चों की तरह रीड करना चाहो। बोलो क्या है, all metals except mercury exist as solid at room temperature. जो हमने पढ़ा कि सारे मेटल मरकरी को छोड़ के इसका सिंबल आपका एच है, वो आपका रूम टेम्परेचर पर लिक्विड है। बच्चे और ध्यान देना, ये रूम टेम्परेचर, हम आइडियली कितना लेते हैं बेटा, 25 डिग्री सेल्सियस। कॉल लोगे? यस सर कॉल लेंगे। आ जाओ सेकंड पॉइंट पे आ जाओ। बोलो क्या देखा, मेटल्स के पास, हाँ यस, उनका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है। आ, ऐसा टेम्परेचर जहां पर मेटल्स आपका मेल्ट होकर लिक्विड बनना चालू होगा, that is called melting point है। बट बोलो क्या था, कुछ था जा काशी, जा काशी, बोलो गैलियम और सेशियम, बोलो गैलियम और सेशियम, इनका मेल्टिंग पॉइंट कम है, इतना कम है कि ये मेल्ट हो जाएंगे अगर आप इसे आप हाथ में रखोगे, पाम पे रखोगे, पाम के हीट से मेल्ट हो जाता है। जा काशी। बोलो आयोडीन, आई ने ओडोनिल लगा लिया, iodine is a non metal but it is lustrous, 100% है क्या? यस सर। बोलो कार्बन क्या है बेटा, कार्बन आपका नॉन मेटल है और कार्बन के अलग अलग रूप हैं। देखो carbon that can exist in different forms, और इसी डिफरेंट फॉर्म्स को क्या बोलते हैं हम, एलोट्रॉप है। कार्बन के, आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, ग्रेफाइट और डायमंड ये बाहर से दिखने में अलग अलग है तो इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग अलग है, बट इसके अंदर तो कार्बन है ना, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं अंदर सेम है तो केमिकल प्रॉपर्टी सेम है। तो क्या डायमंड और ग्रेफाइट की केमिकल प्रॉपर्टी सेम है? यस सर, फिजिकल अलग है। मेरे ख्याल से आप शायद फिजिकल और केमिकल में डिफरेंस समझ गए होंगे। आ जाओ तो पढ़ो बेटा, देखो डायमंड एक आपका कार्बन का एलोट्रॉप है जो कि आपका हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है, और यस इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होगा, बॉइलिंग पॉइंट भी बेटा, क्योंकि बहुत हार्डेस्ट है, डेंसिटी ज्यादा है। ग्रेफाइट आपका एक ऐसा एलोट्रॉप है कार्बन का जो कि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। क्यों है? देखो अभी आपने पढ़ोगे कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करना नहीं करना डिपेंड करता है फ्री वैलेंस इलेक्ट्रॉन, बोलो फ्री वैलेंस इलेक्ट्रॉन से। तो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर जो है ना, वहां पर एक इलेक्ट्रॉन जो है बी फर्स्ट वो फ्री होता है, तो वो मूव कर सकता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो जाएगा। बोलो आपका लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। सर इसके आगे अल्कैली मेटल क्यों आया, ध्यान दो, ये सीखने वाली बात है। अल्कैली मेटल्स कुछ याद आया, ऐसे बेस जो वाटर पे डिसॉल्व हो जाते हैं उन्हें अल्कैली कहते हैं। ये जो आपका लिथियम, सोडियम, पोटेशियम है, अगर मैं लिथियम का ऑक्साइड लूंगा Li2O, सोडियम का अच्छा आपका Na2O, और जो पोटेशियम का बोलो कि आपका K2O है, इनके जो ऑक्साइड्स होते हैं ना, बी फास्ट, इनके जो ऑक्साइड्स हैं उसका अगर आप सोल्यूशन लोगे ना, तो इस सोल्यूशन में आप क्या हो जाएगा, बी फास्ट, ये बनाएगा बेटा बेस, ये अल्का अल्का देखो ये बनाएगा बेटा बोलो क्या, लिथियम हाइड्रोक्साइड, बोलो लिथियम हाइड्रोक्साइड, बोलो हाँ। और सेम बच्चा, हाँ, ये ब्रैकेट नहीं आएगा बेटा, बी फास्ट, ये ब्रैकेट नहीं आएगा, लिथियम हाइड्रोक्साइड है, और ये बनाएगा बच्चा आपका, हम्म, आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड है, और ये बनाएगा पोटेशियम हाइड्रो, आई रिपीट बच्चा, बी फास्ट। ये जो आपके पास लिथियम, सोडियम, पोटेशियम है, इनका जो ऑक्साइड है वो वाटर पे डिसॉल्व होके क्या देगा आपको? अल्कैली। यस सर, ऐसे बेस जो वाटर पे डिसॉल्व है, इसीलिए इनको अल्कैली मेटल्स कहते हैं। बोलो, इनका ऑक्साइड वाटर में डिसॉल्व होके आपको क्या देगा? अल्कैली, इसीलिए इनको अल्कैली मेटल्स कहते हैं। और ये इतने सॉफ्ट हैं कि इनको नाइफ से भी कट किया जा सकता है। इनकी डेंसिटी और मेल्टिंग पॉइंट क्या कम है। बताओ ये क्या है? बी फास्ट। मरकरी। ये क्या है आपका? आयोडीन। ये बोलो क्या आपका डायमंड, बोलो तो कार्बन है ना, ये बोलो क्या, ये ग्रेफाइट है, और ये बोलो क्या लीना का, इतने सॉफ्ट हैं। चलो क्या मजा आया। हाँ जी सर, क्वेश्चन किया जाए, इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी मेटल नहीं दिखाएगा? नॉट बोला है, बताओ। इलेक्ट्रिकल कंडक्शन तो दिखाएगा, ये तो दिखाएगा, ये भी दिखाएगा, ये भी दिखाएगा, डलनेस, यस डलनेस मेटल्स नहीं दिखाएगा। मेटल्स के पास क्या होता है? Shining surface, that is called lustrous. आ जाओ and yes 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 yes, we have completed this lecture, जहां पर हमने Physical Properties of Metals को कंप्लीट किया, साथ में नॉन मेटल्स है। अब जो यहां पर जो नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं वो क्या हो जाएगा आपका Chemical Properties of Metals है। ऐसे करते करते हम पूरे चैप्टर को मास्टर कर लेंगे। और ये क्या है सर? देखो सिंपल सी बात है, अगर आपके पास अनअकैडमी का ऐप नहीं है बच्चा तो आप कुछ मिस कर रहे हो। You must have Unacademy application. आप जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, आप प्ले स्टोर से जाके अनअकैडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड करो और वहां पर जाके मुझे फॉलो करो, क्योंकि वहां पर मैं डेली लाइव क्लासेस कर रहा हूं। अगर आप मेरे पेड बैच को ज्वाइन करना चाहते हो बेटा, तो मैं ये कर रहा हूं कहां पर, तरक्की बैच में। तो तरक्की बैच को ज्वाइन करके आप मेरे पेड बैच को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आप देखोगे बच्चा कि एसएसटी दिगराज सर, मैं आपका यस साइंस, मैथ्स, आपका यस इंग्लिश और हिंदी, ये सब कुछ आपका चल रहा है। ये आपके ऊपर है। आप अगर चाहते हो कि सर मैं आपसे ज्वाइन करना चाहता हूं, डाउट लेना चाहता हूं, आपके नोट्स असाइनमेंट लेना चाहता हूं, तो ये मौका आपको मिलता है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे। साथ में ना हम यहां पर बहुत सारी क्लास स्पेशल क्लास करते हैं। ये जो स्पेशल क्लास होती है वो आपका बोलो क्या होती है? हाँ जी, इसका कोई प्राइस नहीं है बेटा। तो मैं आपको बोलूंगा कि आप आके अनअकैडमी में स्पेशल क्लास को ज्वाइन करो। आपके पास सिर्फ अनअकैडमी का ऐप होना चाहिए और जब फर्स्ट टाइम क्लास में आओगे तो मेरा एक रेफरल कोड है, इस रेफरल कोड से आप मेरे क्लास 9, 10th, 11th, 12th जो भी कोई भी कैटेगरी है उसमें अगर कोर्स को ज्वाइन करते हो बेटा तो आपको यहां पर 10% का ऑफ मिलता है और कभी-कभी ऑफर में 25% तक मिल जाता है। तो एक कोड नोट कर लो, जब भी आप अनअकैडमी पे कोई पेड कोर्स लोगे ना, आप इसी कोड का यूज करना। इससे क्या होगा कि आप हमारे फैमिली से होना यार, तो करना तो पड़ेगा। एग्जैक्टली जल्दी जाके मुझे फॉलो करो, मेरे सारे अपडेट आपको मिलते चलेंगे। ये काम कर लोगे, अंजी सर कॉल लेंगे। अब यहाँ पर आ जाओ, चलो क्या है, ये मेरा पेड बैच है, आप मेरे पेड बैच को ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सिंपल है, आप अभी जो वीडियो देख रहे हो ना इसके डिस्क्रिप्शन पे जाना, वहां पर आपको मुझे फॉलो करने के लिंक और साथ में मेरे पेड बैच को ज्वाइन करने के लिंक दोनों मिल जाएगी, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा अनअकैडमी पर, और यहाँ पर ये बच्चा प्राइस है। और अगर आप ये वीडियो आपका यस यहाँ पर जब ऑफर चलता है तो बेटा देखो सिर्फ ये है 1062 पर मंथ है और आपको चार चार सब्जेक्ट मिल रहे हैं, बताओ क्या चाहिए। और अभी बहुत सारे क्रैश कोर्सेज और बहुत सारी यहाँ पर जो है यहाँ पर सीरीज आने वाली है, तो आप सब मेरे पेड बैच का हिस्सा बन सकते हो। Link is in the description, okay ना। एंड यस बच्चा लोग, अब बात करते हैं, बोलो क्या, हाँ जी, हर बार की तरह होमवर्क क्वेश्चन की जो आप करके मुझे सबमिट करने वाले हो, कहां पर, कहां पर नहीं बताओगे, आपका एग्जैक्टली यहां पर कमेंट सेक्शन पे आ जाओ, पढ़ा जाए। एल्यूमिनियम का यूज किया जाता है किसके लिए बेटा? आपका यूटेंसिल को में जो कुकिंग यूटेंसिल होते हैं, जो बर्तन होते हैं ना, उसमें बनाने के लिए एल्यूमिनियम का यूज किया जाता है। तो कह रहा है कि बताओ एल्यूमिनियम की कौन सी प्रॉपर्टी रिस्पॉन्सिबल है? पहला थर्मल कंडक्टिविटी की हीट को कनेक्ट करता है, इलेक्ट्रिकल का कोई मतलब नहीं होता, डक्टिलिटी और हाई मेल्टिंग पॉइंट है। सोचो बर्तन के लिए क्या ये होगा? मेरे ख्याल से नहीं है। सर होमवर्क था, आपने क्यों किया? क्योंकि अच्छा क्वेश्चन था। तो यस फर्स्ट और थर्ड कि पहली बात तो थर्मल कंडक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए, दूसरा मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होना चाहिए। बोलो कि आपका फर्स्ट एंड फोर्थ बोला जाए ऑप्शन क्या हो जाएगा, लेकिन आप ये टाइप करके जरूर लिखना बेटा, मैं चाहता हूं ना इसका आंसर लिखो कि आंसर और टाइप करके बताना कि हाँ ये इसका आंसर है, कि ये सबमिट करना, मुझे बहुत खुशी होती है। और ये चलो क्या ये आप खुद दिमाग लाओगे, ये मैं हेल्प नहीं करने वाला। बोलो क्या है, आपके पास एक नॉन मेटल है, नहीं पता कि नॉन मेटल एक्स क्या है, उसके दो फॉर्म्स हैं, शायद अब आइडिया मिल गया। <laughs> एक वाई और जेड, देखो एक है एक्स, ये नॉन मेटल है, इसके दो फॉर्म्स हैं वाई और जेड है। और जो वाई है ना, वाई, वाई जो आपका हार्डेस्ट आंसर मिल चुका आपको, नेचुरल सब्सटेंस है, और जेड जो है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। बताओ कि एक्स क्या है, वाई क्या, जेड है। तो आप मुझे लिखना कि एक्स क्या है, वाई क्या है, जेड है in the comment section. Yes, this is the end of this lecture, जहां पर हमने बहुत अच्छे बच्चों की तरह हमने कंप्लीट किया। यहां पर Physical Properties of Metals है, आप शानदार तरीके से इसको रिवाइज करना और देन जो नेक्स्ट आपके पास पार्ट होगा वहां पर हम डिस्कस करें केमिकल प्रॉपर्टीज है। आप ऐसे करते करते ना देखो, पेशेंस रखो, जल्दबाजी मत करो, आप बहुत जल्दी भागते हो। पेशेंस रखोगे, लेक्चर आते जा रहे हैं, आप सिर्फ कंप्लीट करते जाओ। आपसे ज्यादा फिक्र हमें होती है कि सिलेबस जल्दी करवाने की, इसलिए हो जाएगा। सो मेक श्योर आप होमवर्क सबमिट कर दो। एंड यस, अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी लाइक जरूर करना, मुझे बहुत खुशी होती है। सारे बच्चे आंसर दे देना होमवर्क के फॉर्म पे, कमेंट सेक्शन पे। और जाते जाते आवाज नहीं आ रही, सब मिलके बोलेंगे अच्छे बच्चे कैसे, संतोष सर जैसे, A B K S H J रक्स।